हेलो, नमस्कार स्टूडेंट, मैं अभिषेक BHARGAVA, BHARGAVA CLASSES के इस यूट्यूब चैनल में आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज का जो हमारा वीडियो का टॉपिक है वो है वाइगोत्सकी का सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत। देखिए यहाँ से जो है वो आपके एग्जाम में जो है वो प्रश्न पूछे जाते हैं, तो इसको थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा, शुरू से लेकर लास्ट तक अच्छे से देखिएगा ताकि आप लोगों को अच्छे से समझ में आ जाए, और इसके नोट्स हो सके तो बना लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक बात और कहना चाहेंगे कि यदि अभी तक आप लोगों ने BHARGAVA CLASSES के इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द जो है वो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल का आइकन जरूर प्रेस करिएगा ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता रहे। देखिए जो वाइगोत्सकी थे ये थे, ठीक है, ये यहाँ पर इनकी आप फोटो देख सकते हैं। तो वाइगोत्सकी का सिद्धांत जो है वो, तो इनका नाम था लिव वाइगोत्सकी, जो कि अठारह सौ छियानवे से लेकर उन्नीस सौ चौंतीस तक थे, ठीक है। यह एक रूसी मनोवैज्ञानिक थे। ये एग्जाम में जो है वो प्रश्न पूछा गया है तो इसको थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा कि वाइगोत्सकी कहाँ के जो है मनोवैज्ञानिक थे, तो रूसी मनोवैज्ञानिक थे, ठीक है, जिन्होंने सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। ये वाला प्रश्न जो है वो कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था, तो वाइगोत्सकी ने जो है वो किया था, ठीक है। अब ये क्या था सिद्धांत वो देख लेते हैं। तो देखिए वाइगोत्सकी के अनुसार जो है वो छात्रों का अधिगम, अधिगम का मतलब आप लोगों को मालूम है सीखना, इसलिए हमने यहाँ पर ब्रैकेट में लिख दिया है, कई लोगों को ये समझ में नहीं आता है। तो वाइगोत्सकी के अनुसार छात्रों का अधिगम करवाने या उनका विकास करने हेतु उचित मार्गदर्शन या दिशा निर्देश की आवश्यकता होती है, और छात्रों को यह निर्देश एवं मार्गदर्शन जो है वो समाज और संस्कृति से प्राप्त होता है। मतलब छात्रों को यदि सीखना है, विकास करना है, तो समाज के मार्गदर्शन से जो है वो क्या होता है, समाज के मार्गदर्शन और संस्कृति से जो है उनको अधिगम जो है वो प्राप्त होता है। ये इनका एक सिद्धांत था, ठीक है। वाइगोत्सकी को संरचनावादी की संज्ञा दी जाती है, ये एग्जाम में पूछा गया है तो इसको थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा। <clears throat> ये वाला पॉइंट जो है यहाँ पर संरचनावादी की संज्ञा दी गई है। वाइगोत्सकी सिद्धांत को मनोवैज्ञानिक और बाल मनोविज्ञान में अधिगम के सिद्धांत, मतलब कि सीखने का सिद्धांत के रूप में भी देखा जाता है, थ्योरी ऑफ लर्निंग, ठीक है, अधिगम के सिद्धांत के रूप में भी जो है वो देखा जाता है, तो याद रखिएगा। <clears throat> देखिए सिंपल भाषा में क्या बोलता है कि यह सिद्धांत बताता है कि बच्चा अपने समाज और संस्कृति से अंतःक्रिया करके जो है वो सीखता है, यानी सामाजिक अंतःक्रिया के बाद ही जो है वो विकास होता है। ये वाइगोत्सकी का जो है वो सिद्धांत है। जबकि जीन पियाजे यह मानते हैं कि पहले विकास होता है और बाद में अधिगम, मतलब, अ, जो जीन पियाजे हैं वो उनका मानना यह है कि पहले विकास हो जाता है उसके बाद में बच्चा जो है वो सीखना प्रारंभ करता है। और इसके विपरीत जो है वो वाइगोत्सकी का सिद्धांत है कि बच्चा अपने समाज और संस्कृति से अंतःक्रिया कर कर जो है वो सामाजिक अंतःक्रिया के बाद में सीखता है, ठीक है, सीखने के सीखता है और उसके बाद विकास होता है। और यहाँ पर जो जीन पियाजे बोलते हैं कि विकास पहले होता है बाद में बच्चा सीखता है। तो ये दोनों में थोड़ा सा ये डिफरेंस है, इसको भी थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा।
वाइगोत्सकी के इस सिद्धांत के अनुसार बालक का विकास समाज द्वारा होता है। वाइगोत्सकी बालक के सर्वांगीण विकास में सामाजिक और सांस्कृतिक सिद्धांतों को महत्वपूर्ण स्थान देते हैं। तो यहाँ पर जो है वो कुल मिलाकर आपको एक ही पॉइंट याद रखना है कि वाइगोत्सकी जो है वो उनके अनुसार जो है सामाजिक और सांस्कृतिक सिद्धांतों को महत्वपूर्ण स्थान जो है वो दिया गया है बच्चे के सर्वांगीण विकास के अंदर में, ठीक है? जिस कारण वाइगोत्सकी को इस सिद्धांत को सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है? अब आगे देखते हैं, जो कुछ इंपॉर्टेंट होगा वो देखेंगे। अब देखिए यहाँ पर बोला जा रहा है कि वाइगोत्सकी बालक के संज्ञानात्मक विकास में सामाजिक अंतःक्रिया, भाषा, संस्कृति को महत्वपूर्ण स्थान देते हैं। उनके संज्ञानात्मक विकास के तीन तत्व आधार हैं। तो वो तीन तत्व आधार क्या है? अंतःक्रिया, भाषा, संस्कृति। तो इसको याद रखिएगा, ठीक है? अर्थात वह अपने सिद्धांतों की संपूर्ण व्याख्या इन तीनों के आधार को बनाकर करते हैं। तो अब इन तीनों के बारे में भी देख लेते हैं, इनमें से प्रश्न पूछे जाते हैं। तो सामाजिक अंतःक्रिया, ठीक है, ये क्या होता है? तो वाइगोत्सकी के अनुसार बालक समाज से दिशा निर्देश प्राप्त कर अपना संज्ञानात्मक विकास करते हैं और विकास की इस प्रक्रिया को वह अनुकरण को आधार बनाकर करते हैं। मतलब कि जो वाइगोत्सकी हैं वो कहते हैं कि बालक जो है वो समाज के दिशा निर्देशों के साथ में अपना संज्ञानात्मक विकास करते हैं और इसी का जो है वो अनुकरण भी वो करते हैं। किसका? सामाजिक अंतःक्रिया का, ठीक है, क्योंकि वो समाज से ही क्या करते हैं, सीखते हैं। दूसरा जो बोल रहा है कि भाषा, तो वाइगोत्सकी संज्ञानात्मक विकास के लिए भाषा को एक उपकरण, उपकरण का मतलब होता है टूल, तो उपकरण मानते हैं जिसकी सहायता से बालक समाज और संस्कृति के साथ में रहकर अंतःक्रिया कार्य करता है। वाइगोत्सकी के अनुसार भाषा के अभाव में व्यक्ति अपना संज्ञानात्मक विकास नहीं कर सकता। यदि आप भाषा ही नहीं सीख पाएंगे तो आप जो है वो अपना संज्ञानात्मक विकास कैसे कर पाएंगे? आप किसी से बोलचाल ही नहीं कर पाएंगे, समाज के साथ में जो है अपना व्यवहार ही नहीं कर पाएंगे, तो आप कैसे सीख पाएंगे? यही यहाँ पर जो है वो बताया गया है, ठीक है। <clears throat> तो वाइगोत्सकी के अनुसार एक बच्चे की भाषा विकास में दूसरे के साथ संप्रेक्षण एक महत्वपूर्ण तत्व है। वही हमने कहा यहाँ पर कि भाषा जो है वो जिसके अनुसार वह बोलचाल अपने समाज में रहकर जो है संज्ञानात्मक विकास कर सकता है, ठीक है। तीसरा पॉइंट है संस्कृति, कल्चर। तो वाइगोत्सकी सिद्धांत में संस्कृति का अपना अहम योगदान है। संस्कृति बालक में नैतिक मूल्यों का जो है वो विकास करती है। संस्कृति जो होती है, मतलब आपके जो अंदर संस्कार होते हैं वो आपके जीवन में क्या करते हैं, नैतिक मूल्यों का जो है वो विकास करते हैं। मनुष्य को सभ्य व्यवहार करने की ओर प्रेरित करते हैं और बालक यह सब भी अनुकरण द्वारा ही सीखता है, ठीक है। <clears throat> वाइगोत्सकी अपने सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत में तीन अन्य तत्वों को भी महत्वपूर्ण स्थान देते हैं, जिन्हें इस सिद्धांत के आधार के रूप में माना जाता है। इन तत्वों को Z P D, M K O और स्कैफ फोल्डिंग के नाम से जाना जाता है और ये एग्ज़ाम में कई बार जो है वो पूछा गया तो जेड पीडी एम के ओ और स्कैफ फोल्डिंग तो इनके बारे में भी जो है वो थोड़ा सा याद रखिएगा। ये तीन तत्व भी जो है इंपॉर्टेंट है, जैसे कि पहले के तीन तत्व जो है इंपॉर्टेंट थे। ठीक है तो अब इन तीनों तत्वों के बारे में जो है थोड़ा सा देख लेते हैं। तो देखिए, पहला है इसके अंदर में जेडपीडी जेडपीडी का मतलब होता है जोन ऑफ़ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट इसको हिंदी में कहते हैं संभावित या निकटवर्ती विकास का क्षेत्र। तो याद रखिएगा जेड पीडी किसके सिद्धांत के अंतर्गत आता है? तो वाइगोत्सकी के, क्योंकि एग्ज़ाम में यह पूछा जाता है जेडपीडी ठीक है, जोन ऑफ़ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट, जिसको हम संभावित या निकटवर्ती विकास का क्षेत्र कहते हैं, ठीक है। अब ये जेडपीडी होता क्या है? देखिए जेडपीडी के लिए यहाँ पर एक जो है वो एक डायग्राम भी है मतलब एक चित्र है, जिसके अनुसार भी आप समझ सकते हैं। तो थोड़ा सा पहले पढ़ते हैं, उसके बाद में समझाते हैं। तो वाइगोत्सकी के संभावित विकास के क्षेत्र, जिसको हम जेडपीडी के नाम से जानते हैं, के अनुसार व्यक्ति को इस स्तर में सीखने के लिए अन्य व्यक्ति की जो है वो आवश्यकता होती है, ठीक है। तो अन्य व्यक्ति की आवश्यकता होती है, अर्थात इसमें अन्य ज्ञानवान व्यक्ति के अभाव में इसका विकास संभव नहीं हो पाता। यदि आपका कोई टीचर नहीं है, मतलब यही कह रहा है कि यदि आपके आपके साथ में कोई टीचर नहीं है तो आपका जो है विकास संभव नहीं हो पाएगा। मतलब आपसे जो ज्यादा ज्ञानी व्यक्ति है उसके अभाव में आप विकास नहीं कर सकते। विकास के इस क्षेत्र में व्यक्ति को उचित दिशा निर्देश की आवश्यकता होती है और इसी की सहायता से व्यक्ति अपने आगे लक्ष्य को प्राप्त करने में सक्षम हो जाता है। देखिए, जिस प्रकार यहाँ पर फल लगा हुआ है और टीचर का रोल क्या होता है, बच्चे को सिखाना कि किस प्रकार जो है आप इस पर चढ़कर जो है वो फल को तोड़ सकते हैं। तो वही बच्चे की जो है विकास के लिए जो है उससे ऊपर के ज्ञानी व्यक्ति की आवश्यकता होती है। यही यहाँ पर जो है वो बताया गया है। देखिए, यहाँ पर लिखा हुआ है कि अन्य ज्ञानवान व्यक्ति के अभाव में इसका विकास जो है वो संभव नहीं हो पाता। तो यही है जेड पी डी, ठीक है, तो याद रखिएगा। उसके बाद दूसरा होता है मोर नॉलेजेबल अदर, तो एम के ओ कहते हैं इसको। दूसरा जो पॉइंट है वो क्या है, एम के ओ, ये भी एग्जाम में पूछा जाता है, मोर नॉलेजेबल अदर। तो वाइगोत्सकी के एम के ओ से आशय ऐसे व्यक्ति से है जो व्यक्ति सीखने वाले व्यक्ति से अधिक ज्ञान, अनुभव, कौशल रखता हो। उदाहरण स्वरूप एक बालक जो अज्ञानी होता है, वहीं एक अध्यापक जो ज्ञान का भंडार होता है। ऐसी स्थिति में सीखने वाला व्यक्ति अपना सर्वोत्तम संज्ञानात्मक विकास कर पाता है। मोर नॉलेजेबल भी यहाँ पर क्या हो गया कि वही आ गया अध्यापक और स्टूडेंट का, ठीक है। वही एग्जाम्पल यहाँ पर भी आप जो है डाल सकते हैं। तो उदाहरण में देखिए यहाँ पर कहा गया है कि जो बालक अज्ञानी होता है वही एक अध्यापक जो ज्ञान का भंडार होता है, ऐसी स्थिति में सीखने वाला व्यक्ति जो है अपना सर्वोत्तम विकास जो है वो कर सकता है। मतलब अध्यापक से सीख कर अपना सर्वोत्तम विभाग क्या कर सकता है, विकास, संज्ञानात्मक विकास जो है वो कर पाता है, ठीक है।
अब आता है एक ढांचा। ढांचा को कहते हैं स्कैफ फोल्डिंग। स्कैफ फोल्डिंग एग्ज़ाम में कई बार जो है वो पूछा गया है। स्कैफ फोल्डिंग का एक सबसे अच्छा उदाहरण जो है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। जब भी कोई बिल्डिंग बनता है तो उसके साथ में देखिए क्या होता है, एक स्ट्रक्चर होता है जिसके सहारे से क्या होता है वो बिल्डिंग बनता है। इसी प्रकार जो है वो बच्चे में किसी के सहारे से जो है वो विकास होता है, ठीक है, वो बच्चा डेवलपमेंट कर पाता है किसी के सहारे से, ढांचे से। तो ये ढांचा से आप ये आ, मतलब इमेज से आप समझ गए होंगे स्कैफ फोल्डिंग का मतलब। तो देखिए वाइगोत्स्की के अनुसार बालक को सीखने के लिए एक ढांचे की ज़रूरत होती है, अर्थात एक ऐसी सीढ़ी जो उसके उसे अधिगम के उस शिखर तक ले जा सके जिस शिखर पर पहुंचकर वह अपनी अधिगम के अंतर्गत आने वाली समस्या समस्याओं का जो है वो समाधान कर सके। मतलब कि वयस्कों द्वारा दी जाने वाली थोड़ी समय की जो सहायता, ढांचा स्कैफोल्डिंग कहलाता है। बच्चे के साथ में जो है वो थोड़े समय तक जो है वो माता पिता जो है वो उसको ढांचे की तरह क्या करते हैं, सपोर्ट करते हैं, जिसके कारण वो अपना अधिगम जो है वो सीखता है। जैसे कि बिल्डिंग को सपोर्ट चाहिए होता है इस प्रकार, ठीक है, स्ट्रक्चर बनता है तो इस प्रकार सपोर्ट चाहिए होता है, उसके बाद जो है बिल्डिंग अपने आप खड़ी हो जाती है और स्ट्रक्चर ये जो रहता है आउटसाइड वाला उसको हटा दिया जाता है। उसी प्रकार जो है स्कैफोल्डिंग जो है वो होता है, उसी प्रकार जो है कार्य करता है। तो कुछ समय के लिए बच्चों को जो है वो थोड़ी सहायता दी जाती है, यही कहलाता है स्कैफोल्डिंग। और ये कई बार एग्जामों में जो है वो पूछा जा चुका है, तो इसको थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा, ठीक है। अब देखते हैं वाइगोत्स्की के सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत की विशेषता। अब विशेषताओं में क्या क्या आएगा, तो वाइगोत्स्की बालक के संज्ञानात्मक विकास के लिए समाज और संस्कृति को महत्वपूर्ण स्थान देते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये सारे पॉइंट एग्जाम में जो है वो पूछे जाते हैं, ध्यान में रखिएगा, ठीक है। एक से दो नंबर के प्रश्न यहाँ से पूछे जाते हैं, ठीक। इस सिद्धांत के अनुसार विकास के लिए पहले अधिगम होना अत्यंत आवश्यक है। अधिगम का मतलब सीखना, पहला सीखना, ठीक है। तीसरा पॉइंट कहता है कि इस सिद्धांत के अनुसार छात्र में संज्ञानात्मक विकास करने के गुण पहले से विद्यमान होते हैं, लेकिन इन गुणों को बाहर निकालने का कार्य समाज और संस्कृति द्वारा होता है, ठीक है। बच्चे के अंदर जो संज्ञानात्मक विकास पहले से विद्यमान होते हैं उनको बाहर निकालने का जो कार्य होता है वो किसके द्वारा होता है, समाज और संस्कृति के द्वारा होता है। वाइगोत्स्की बालक के संज्ञानात्मक विकास करने हेतु सामाजिक अंतःक्रिया, भाषा और संस्कृति को अत्यंत महत्वपूर्ण मानते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, एग्जाम में पूछा जाएगा, 110% है, ठीक है। तो इसको ध्यान में रखिएगा। और हमेशा एक चीज ध्यान रखिएगा कि जो है वो सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत जो है किसका है, वाइगोत्स्की का है। यही बस एक पॉइंट याद रखेंगे तो आपका सारा काम जो है वो हो जाएगा। वाइगोत्स्की ने छात्र के अधिगम हेतु ZPD, MKO और स्कैफोल्डिंग संप्रत्यय को आवश्यक माना है। तो ये मैंने आपको तीनों भी बता दिया कि इसको जो है वो वाइगोत्स्की ने जो है वो इंपॉर्टेंट माना है। तो इतने ही पॉइंट यदि आप कर लेते हैं तो आपके एक से दो नंबर जो है वो कंफर्म हो जाएंगे। अब जो है वो हमने थ्योरी का पार्ट तो कर लिया, अब जब हम इसका एमसीक्यू का पार्ट करेंगे तो आपको बड़े आसानी से जो है वो एमसीक्यू इसके बन जाएंगे सारे के सारे। तो इसके बाद जो नेक्स्ट वीडियो आएगा वो इसके एमसीक्यू के पार्ट का आएगा, ठीक है। तो उसको जो है वो अच्छे से करिएगा। थ्योरी का पार्ट जो है थोड़ा सा जो था थ्योरी हमने इसके बारे में बता दिया, क्योंकि यहीं से जो है वो प्रश्न पूछे जाते हैं। तो आज के वीडियो में इतना ही था। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक और शेयर।